आप सभी विद्यार्थियों का एक बार पुनः स्वागत है Subhash study centre YouTube channel पर। तो यदि आप कक्षा 12 के छात्र हैं और आपके पास हिंदी विषय है तो आज का यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इस वीडियो के द्वारा हम आपके साथ साझा करेंगे हिंदी विषय का model paper जो आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो पेपर का पूर्णांक कितना होगा? पेपर का पूर्णांक होगा जो आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा पेपर, यानी जो पेपर आपको मिलेगा बोर्ड परीक्षा में उसका पूर्णांक कितना होगा? 100 नंबर का पूर्णांक होगा और समय आपको मिलेगा तीन घंटे पंद्रह मिनट का। समय आपको कितना मिलेगा? तीन घंटे और मिनट कितने होंगे? पंद्रह मिनट होंगे। आप ध्यान दीजिएगा, तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपको समय मिलेगा। और यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न संख्या एक का जो कि खंड का के अंतर्गत पूछा जाएगा, कुछ इस तरीके के प्रश्न आएंगे। अब सेम प्रश्न यही आपकी बोर्ड परीक्षा में आएंगे, ये बिल्कुल अनिवार्य नहीं है, लेकिन यहां से आपकी बोर्ड परीक्षा में प्रश्न जरूर पूछे जा सकते हैं, इसलिए यह वीडियो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। विधा की दृष्टि से वोल्गा से गंगा है, क्या है? यहां पर आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए गए हैं और राइट आंसर देने पर आपको एक नंबर मिलेगा। प्रश्न संख्या एक खा जो कि इस प्रकार से है, अज्ञेय का सन्नाटा लेख किस निबंध संग्रह में संकलित है? यह प्रश्न भी एक नंबर का है और चार विकल्प दिए गए हैं। और यहां पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या एक गा कि हिंदी साहित्य में, हिंदी साहित्य में व्यंग्य के आधार स्तंभ हैं। यहां पर चार विकल्प दिए गए हैं, आपको सही आंसर देने पर एक नंबर मिल जाएगा। और यहां पर एक घा जो कि इस प्रकार का प्रश्न है, संपूर्णानंद द्वारा संपादित पत्रिका है, तो यहां आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए गए हैं, राइट आंसर देने पर एक नंबर मिल जाएगा। प्रश्न संख्या एक अंगा के अंतर्गत पूछा गया है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की रचना है, तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ भी चार विकल्प दिए गए हैं, सही उत्तर देने पर आपको एक नंबर मिल जाएगा। प्रश्न संख्या एक का के अंतर्गत जो प्रश्न है, एक खा है, एक गा, एक घा और एक अंगा, ये सभी क्या हैं? ये सभी बहुविकल्पी प्रश्न हैं। ये सभी क्या हैं? बहुविकल्पीय प्रश्न है। आप ध्यान दीजिएगा, बहुविकल्पी प्रश्न होने के नाते प्रत्येक प्रश्न कितने अंक का है? एक अंक का है। यानी प्रश्न संख्या एक के अंतर्गत पांच बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे। और प्रश्न संख्या दो का यहां आप देख सकते हैं, निम्नलिखित में से प्रयोगवादी कवि कौन है? चार विकल्प दिए गए हैं और यह प्रश्न है एक नंबर का। प्रश्न संख्या दो खा जो कि इस प्रकार से है, साकेत के रचनाकार हैं। यहां भी आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए गए हैं और यह प्रश्न पूछा गया है एक नंबर का। प्रश्न संख्या दो गा जो कि इस प्रकार से है, दीप शिखा का रचयिता कौन है? चार विकल्प दिए गए हैं, राइट आंसर देने पर एक नंबर आपको मिलेगा।
और प्रश्न संख्या दो घा के अंतर्गत पूछा गया है, तार सप्तक के संपादक हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है यह आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए और चार विकल्प यहाँ दिए गए हैं और प्रश्न होगा एक नंबर का। प्रश्न संख्या दो अंगा के अंतर्गत पूछा गया है, वीर गाथा काल के कवि हैं। चार विकल्प यहाँ भी दिए गए हैं, राइट आंसर देने पर एक नंबर मिलेगा। तो आपको मैं बता दूं कि प्रश्न संख्या एक के अंतर्गत पांच बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रश्न संख्या दो के अंतर्गत भी पांच बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, यानी कुल आपको यहां से दस नंबर मिल जाते हैं यदि आप ये प्रश्न संख्या एक और प्रश्न संख्या दो के प्रश्नों का उत्तर सही देते हैं तो। तो इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न क्या है, यहां आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या तीन, जो कि इस तरीके से आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहां आप देख सकते हैं गद्यांश दिया गया है और गद्यांश के नीचे प्रश्न दिए गए हैं। कितने प्रश्न दिए गए हैं? एक, दो, तीन, चार और पांच। यानी यहां पर आप देख सकते हैं एक गद्यांश दिया गया है, गद्यांश के नीचे पांच प्रश्न दिए गए हैं और प्रत्येक प्रश्न कितने अंक का है? प्रत्येक प्रश्न दो अंकों का है। यहां आप देख सकते हैं प्रत्येक प्रश्न दो अंकों का है, दो गुणे पांच यानी दस नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। तो यहां पर आप देख सकते हैं दो गद्यांश दिए होंगे। आपको क्या करना है, किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है और ये दस नंबर पक्के कर लेने हैं। तो आप गद्यांश से रिलेटेड वीडियो चैनल की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या चार जो कि इस तरीके से पूछा जाएगा, निम्नलिखित पद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहां आप देख सकते हैं पद्यांश दिया गया है, दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख का नवल प्रभात, एक पर्दा यह झीना नील छिपाए है जिसमें सुखगात, जिसे तुम समझे हो अभिशाप जगत की ज्वालाओं का मूल, ईश का वह रहस्य वरदान कभी मत इसको जाओ भूल। यह पद्यांश है और इसके नीचे पांच प्रश्न दिए गए हैं। प्रत्येक प्रश्न दो अंकों का है, यानी दस नंबर का यह भी प्रश्न पूछा गया है। और अथवा में भी पद्यांश है, यहां आप देख सकते हैं, झूम झूम मृदु गरज गरज घन घोर, राग अमर अंबर में भर निज रोर, झर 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 निर्झर गिर सर में, घर मरु तरु मरमर सागर में, सरित तड़ित गति चकित पवन में, मन में बिजन गहन कानन में, आनन आनन में रो घोर कठोर, राग अमर अंबर में भर निज रोर। तो यह पद्यांश है और इसके नीचे भी पांच प्रश्न दिए गए हैं। आपको किसी एक पद्यांश के नीचे दिए गए पांच प्रश्नों के उत्तर देना है, जिसके लिए आपको दस नंबर मिलेंगे। कितने?
दस नंबर मिलेंगे। और प्रश्न संख्या पांच का जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा आपकी बोर्ड परीक्षा में, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी कृतियों का उल्लेख कीजिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं पहला विकल्प है पंडित दीनदयाल उपाध्याय, दूसरा है कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर और तीसरा है वासुदेव शरण अग्रवाल। आपको चैनल की प्लेलिस्ट में वासुदेव शरण अग्रवाल जी का जीवन परिचय और इनकी प्रमुख रचनाओं से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा, जो कि मैंने बिल्कुल आसान शब्दों में बताया है। और यह प्रश्न पूछा जाएगा कितने नंबर का, पांच नंबर का पूछा जाएगा। आपको किसी एक का जीवन परिचय लिखना है और उनकी रचनाओं के नाम भी लिखने हैं। प्रश्न संख्या पांच खा जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा, निम्नलिखित में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी कृतियों का उल्लेख कीजिए। यहां आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए गए हैं, आपको किसी एक का जीवन परिचय लिखना है और संबंधित कवि की रचनाओं का भी उल्लेख करना है, जिसके लिए आपको पांच नंबर यहां से भी मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या छह जो कि इस प्रकार से आएगा, कहानी कला की दृष्टि से पंचलाइट अथवा बहादुर कहानी की समीक्षा कीजिए। और यह प्रश्न पूछा जाएगा कितने नंबर का, पांच नंबर का पूछा गया है। और इसी तरीके से आपकी बोर्ड परीक्षा में भी पूछा जाएगा कुछ इसी तरीके का। अथवा में प्रश्न है कि कर्मनाशा की हार कहानी के प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण कीजिए। तो चाहे तो आप प्रश्न संख्या छह का उत्तर दे सकते हैं, चाहे तो आप प्रश्न संख्या छह का जो अथवा है इस प्रश्न का उत्तर भी दे सकते हैं, जिसके लिए आपको पांच नंबर मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या सात जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा, स्वपठित खंडकाव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर संक्षिप्त में दीजिए। यहां आप देख सकते हैं पांच नंबर का यह भी प्रश्न है। और आपको क्या करना है, स्वपठित खंडकाव्य के आधार पर, यानी जो आपके जिले में, जो खंडकाव्य आपके जिले में निर्धारित है, आपकी पाठ्यक्रम में निर्धारित है, उसी खंडकाव्य के आधार पर आपको किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है। यहां पर आप देख सकते हैं उदाहरण के लिए यहां प्रश्न आया हुआ है, रश्मिरथी के नायक कर्ण का चरित्र चित्रण कीजिए अथवा रश्मिरथी खंडकाव्य के आधार पर प्रधान नारी पात्र कुंती का चरित्र चित्रण कीजिए। तो यहां आप देख सकते हैं एक खंडकाव्य से दो प्रश्न पूछे गए हैं। यहां पर आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं एक खंडकाव्य से दो प्रश्न पूछे गए हैं। आपको किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है, तो जो आपके जिले में खंडकाव्य निर्धारित हो उसी आधार पर आपको किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है और ये पांच नंबर बिल्कुल पक्के कर लेना है। प्रश्न संख्या आठ का जो कि खंड खा के अंतर्गत पूछा जाएगा, निम्नलिखित संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए। यहां पर दो गद्यांश आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। प्रश्न संख्या आठ का के अंतर्गत आपको क्या करना है, किसी एक गद्यांश का संदर्भ लिखना है और उसका हिंदी में अनुवाद करना है, जिसके लिए आपको कितने नंबर मिलेंगे? सात नंबर मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या आठ खा के अंतर्गत कुछ इस तरीके का प्रश्न पूछा जाएगा। निम्नलिखित श्लोकों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं संस्कृत के दो श्लोक पूछे गए हैं, यानी दो श्लोक दिए गए हैं। आपको क्या करना होगा, यहाँ पर किसी एक श्लोक का संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है, जिसके लिए आपको कितने नंबर, सात नंबर यहाँ से भी मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या नौ जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं चार प्रश्न पूछे गए हैं और इसी तरीके से चार प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा में भी पूछे जाएंगे। आपको क्या करना है, किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में देना है, जिसके लिए आपको कितने नंबर, चार नंबर मिल जाएंगे। यहां आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या दस का वीर अथवा करुण रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में वीर रस और करुण रस दोनों रसों से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा, जिसमें मैंने वीर रस और करुण रस का उदाहरण भी बताया है और सरल परिभाषा भी बताया है। यहां पर आप देख सकते हैं यह प्रश्न पूछा जाएगा कितने नंबर का, दो नंबर का। प्रश्न संख्या दस खा जो कि यहाँ आप देख सकते हैं पूछा गया है, रूपक अथवा अनन्वय अलंकार की परिभाषा एवं उदाहरण लिखिए। आपको किसी एक अलंकार की परिभाषा और उदाहरण लिखना है तो आपको कितने नंबर मिलेंगे, दो नंबर मिल जाएंगे। तो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में रूपक अलंकार की परिभाषा और उसका उदाहरण से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या दस का जो कि इस प्रकार से है, दोहा अथवा कुंडलिया में से किसी एक का लक्षण एवं उदाहरण लिखिए। तो यह प्रश्न पूछा जाएगा कितने नंबर का, दो नंबर का। प्रश्न संख्या ग्यारह जो कि इस प्रकार से है, निम्नलिखित में से किसी एक पर निबंध लिखिए। तो आप यहां देख सकते हैं भारत में भ्रष्टाचार, दूसरा विषय है मेरा प्रिय ग्रंथ, तीसरा विषय है राष्ट्रभाषा का महत्व, चौथा विषय है प्रदूषण की समस्या और पांचवा विषय है आतंकवाद। आपको चैनल की प्लेलिस्ट में प्रदूषण की समस्या पर रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा, जिसपे मैंने बताया है प्रदूषण की समस्या और उसके उपाय निवारण क्या किए जा सकते हैं बिल्कुल आसान शब्दों में। और यह प्रश्न पूछा जाएगा कितने नंबर का, नौ नंबर का पूछा जाएगा। प्रश्न संख्या बारह का जो कि इस प्रकार से पूछा जा सकता है, मोनुस्वारः संधि है। यहाँ आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए गए हैं, राइट आंसर देने पर एक नंबर मिल जाएगा।
प्रश्न संख्या बारह का का जो दूसरा है, प प्लस अकाह की संधि है। चार विकल्प दिए गए हैं, राइट आंसर देने पर एक नंबर आपको मिलेगा। और बारह का का तीसरा प्रश्न है, हरि प्लस चरति की संधि है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या हो जाएगा इसका उत्तर। एक नंबर का यह प्रश्न भी पूछा गया है और कुछ इस तरीके का ही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। बारह खा जो कि इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाएगा, निम्नलिखित में से किसी एक का विग्रह करके समास का नाम लिखिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन विकल्प दिए गए हैं, महाजनाः, महादेवाः और प्रतिग्रहम। आपको क्या करना है, किसी एक का विग्रह करना है और समास का नाम लिखना है, जिसके लिए आपको दो नंबर यहां से भी मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या तेरह का जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा और तेरह का का जो पहला प्रश्न है, आत्मन शब्द का सप्तमी एक वचन का रूप होगा। एक नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। और यहाँ पर तेरह का का जो दूसरा प्रश्न है, नामन शब्द पंचमी विभक्ति के द्विवचन का रूप लिखिए और यह प्रश्न भी एक नंबर का है। यहाँ आप देख सकते हैं तेरह खा का पहला प्रश्न है, स्था धातु लड लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप होगा। चार विकल्प दिए गए हैं। इसी तरीके का प्रश्न आपकी परीक्षा में भी पूछा जाएगा और एक नंबर का प्रश्न यहाँ पूछा जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह खा का जो दूसरा प्रश्न है, अपिबत का धातु लकार पुरुष तथा वचन लिखिए। एक नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। प्रश्न संख्या तेरह गा का जो फर्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक शब्द के धातु एवं प्रत्यय का योग स्पष्ट कीजिए। यहाँ आप देख सकते हैं तीन विकल्प दिए गए हैं। आपको क्या करना है, किसी एक शब्द का धातु एवं प्रत्यय का योग बताना है। और यहाँ आप देख सकते हैं जो दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक शब्द का प्रत्यय लिखिए और यह प्रश्न पूछा जाएगा एक नंबर का। और यहाँ आप देख सकते हैं तेरह घा के अंतर्गत प्रश्न पूछा गया है, रेखांकित पदों में से किन्हीं दो में प्रयुक्त विभक्ति तथा उससे संबंधित नियम का उल्लेख कीजिए। यहाँ आप देख सकते हैं तीन उदाहरण दिए गए हैं। आपको क्या करना है, आपको देखना है कि रेखांकित पद में कौन सी विभक्ति है उसको और उससे संबंधित नियम का भी वर्णन आपको करना है, जिसके लिए आपको दो नंबर मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या चौदह जो कि इस प्रकार से है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं चार वाक्य पूछे गए हैं, यानी चार वाक्य दिए गए हैं। आपको किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना है और चार नंबर ये पक्के कर लेना है। तो मैंने आपको बता दिया है कि यदि आपके पास हिंदी है तो आप इस model paper को जरूर तैयार कर लें, क्योंकि यहाँ से आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 में प्रश्न जरूर बनेंगे। और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्नों को मैंने इस वीडियो के द्वारा आपको बताया है और यह भी बताया है कि किस तरीके से आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 में प्रश्न पूछे जाएंगे। इस बार आप इस वीडियो को अपने मित्रों में भी शेयर करते रहें और चैनल के साथ जुड़कर बोर्ड परीक्षा 2022 की बेहतर तैयारी करते रहें। पढ़ते रहें, मस्त रहें। जय हिंद।